आज मैं बात करूंगा Indu Sarkar के ट्रेलर के बारे में, उसके रिव्यू करेंगे। चलिए देखते हैं किस तरह से ट्रेलर है, उसकी इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बता दूंगा धीरे धीरे। और कहीं ना कहीं एक चीज़ आपको बता दूं कि ये जो फिल्म है ये बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल होने वाली Madhur Bhandarkar की ये फिल्म है। और कैसे कैसे इस फिल्म में क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी वो बता देता हूँ। सबसे पहले आपको कुछ चीज़ें इसमें दिखा देता हूँ कि आखिर क्या क्या चीज़ें इसमें कंट्रोवर्शियल हो सकती है। पहली बात तो आप जैसे ही स्टार्ट करोगे इस टीज़र को, इसमें आपको पता चलेगा कि ये एक 1975 और 1977 के बीच में कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट है। ये रेडियो का सीन दिखा दो, पुराना रेडियो है, कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट पे बनी है। यानी कि इमरजेंसी के दौरान किस तरह से देश एक कहीं ना कहीं बंदी बन गया था, बहुत सारी चीज़ें बंद कर दी गई थी और मीडिया प्रेस को भी I think कुछ छापने के लिए मंजूरी नहीं दी गई थी। तो बहुत सारे इश्यूज थे उस समय। और उस समय की बात है, Kriti Kulhari जिसको आपने पिंक मूवी में देखा होगा, बहुत बढ़िया रोल इन्होंने किया था। I think उनके बाद ही इसे इन्हें Indu Sarkar मिली Madhur Bhandarkar की फिल्म। और Madhur Bhandarkar की पिछली फिल्म जो आई थी कैलेंडर गर्ल्स, मैंने उसे देखी तक नहीं है, लेकिन मुझे पता है कि उसका रिव्यूज़ कुछ अच्छा ही था। और Madhur Bhandarkar बहुत वक्त के बाद एक सीरियस फिल्म लेके आ रहे हैं और Madhur Bhandarkar सीरियस फिल्म बनाने के लिए ही जाना जाता है, जैसे पेस्ट्री हो, कॉर्पोरेट हो और चांदनी बार हो। अब आपको कुछ चीज़ें इंटरेस्टिंग दिखाऊंगा। ये जो बंदे हैं यानी कि Neil Nitin Mukesh, इनका करेक्टर आप देखिए, ये रोल प्ले कर रहे हैं संजय गांधी का। जी हाँ, पॉलिटिशियन संजय गांधी का, लेट पॉलिटिशियन। उसके बाद ये उस दौर की टाइम है जब 1975 में इमरजेंसी का दौर देख सकते हैं आप। बहुत सारे दंगे फसाद भी उस वक्त हो रहे थे, बहुत दिक्कतें हो रही थी उस समय लोगों को, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों पर रोक लगी हुई थी। और ये उस वक्त का टाइम है जब लोगों को बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया था, ऐसे दौर का टाइम है। तो वहाँ पर Indu Sarkar का रोल बहुत ही स्ट्रांग है। इनके बारे में मैंने सर्च करा था, Indu Sarkar आखिर रियल लाइफ स्टोरी है या नहीं है, कुछ ज़्यादा मिला नहीं, लेकिन इतना तो तय है कि Madhur Bhandarkar रियल स्टोरी बनाते, फिक्शन नहीं बनाते, तो ऑफकोर्स ये रियल लाइफ पे बेस्ड है। आप लोगों को कहीं से कुछ ज़्यादा डिटेल अगर पता चले Indu Sarkar की रियल लाइफ आखिर किस पे बेस्ड है, या सही में कोई Indu Sarkar थी जो इस तरह से फाइट कर रही थी गवर्नमेंट के अगेंस्ट, क्योंकि बहुत ही स्ट्रॉन्ग रोल है और आप बहुत ही ज़्यादा पसंद करने वाले इनके रोल को। और ये आप देख सकते हो पुलिस वगैरह इमरजेंसी के टाइम किस तरह से परेशान कर रहे हैं, गोलियां चल रही है, देखिए फसाद हो रहे, दंगे फसाद हो रहे हैं यहाँ पे। देखिए ये बहुत सीरियस मूवी होने वाली है। और उसके बाद ये Indu Sarkar मतलब बच्चों को बचाने के लिए हर चीज़ें कोशिश करती है। उसके बाद ये उसके पति रहता है जो I think help नहीं करता उनकी, ऐसा कुछ लगा है ट्रेलर देख के। तो अभी इसमें कुछ क्लियर नहीं है, इनका भी बहुत सीरियस रोल है इसमें, बट I hope सबसे सीरियस रोल जो अभी तक पता चला है वो Indu Sarkar का है। Indu Sarkar बोलती है मैं अपने बच्चों को तो बचाऊंगी, चाहे कोई भी चीज़ें क्यों ना करनी पड़े मुझे।
और एक सीन आपको दिखाऊंगा तो आप ज़रूर शॉक हो जाओगे। ये फिर मतलब इमरजेंसी के खिलाफ सब जो नारे लगा रहे हैं ये लोग हैं। इमरजेंसी जब हुई थी तो कहीं ना कहीं देश बंदी हो गया था, प्रेस पे रुकावट आ गई थी, मैंने आपको बोला। और Indu Sarkar का जहाँ तक मुझे पता चला इस ट्रेलर के हिसाब से भी ये इनका एक किसी संगठन से बिलोंग करती है, कोई ऑर्गेनाइजेशन से जो लड़ती है गवर्नमेंट के अगेंस्ट। यहाँ पे आपको रोल नजर आएंगे अनुपम खेर। अनुपम खेर का यहाँ पे बहुत ही सटीक और बहुत ही सही डायलॉग है। वो डायलॉग बताने से पहले सबसे पहले आपको डायलॉग बोलता हूँ जो ट्रेलर के स्टार्टिंग में होता है। वो डायलॉग कुछ संजय गांधी के ज़बान से निकला हुआ होगा शायद, क्योंकि इस ट्रेलर में सिर्फ आवाज़ आती है। वहाँ पे ये बोलते हैं कि गांधी जी का मतलब अपने देश में अब बदल रहा है, यानी कि जो पीसफुल गांधी जी, यानी कि महात्मा गांधी का नाम पीस के हिसाब से लिया जाता है, मतलब शांति, भाईचारा, प्यार के हिसाब से, वो नाम अब बदल रहा है। या कि नहीं कि उसका एक एंग्री हो रहे लोग, वो नाम बहुत चेंज हो गया, अभी वैसा कुछ नहीं रहा है, चेंज हो गया है ज़माना। I think ये कुछ इस तरह का इंडिकेशन था। वो तो छोड़िए, वो डायलॉग भी बहुत अच्छा है, लेकिन सबसे बेहतरीन डायलॉग यहाँ पर अनुपम खेर का है। एक ही डायलॉग इन्होंने बोला है और कमाल का बोला है। वो डायलॉग है, भारत की एक बेटी देश को बंदी बनाया, भारत की एक बेटी ने देश को बंदी बनाया है, तुम वो बेटी बनो, तुम वो बेटी बनो जो देश को मुक्ति दिला सके। तो ये मुझे बहुत ही सही लगा इनका डायलॉग अनुपम खेर का। और Kriti Kulhari सुनती रहती है, यानी कि Indu Sarkar. उसके बाद Kriti Kulhari अपनी जो भी उनकी शक्ति रहती है, इंस्पायर्ड बाय ट्रू इवेंट्स, देखिए ये ट्रू स्टोरी पे बेस्ड है, यानी कि फेक बिल्कुल नहीं है और रियल स्टोरी पे ही बेस्ड है। अब उसके बाद Indu Sarkar ये पर्चा वर्चा फेंक देती है, जहाँ पे एक पूरी मीटिंग होती है, उस मीटिंग के सामने देख सकते हैं ये मीटिंग हो रही है, इस मीटिंग के सामने जाके बहिष्कार करती है उस मीटिंग का और कहती है कि इमरजेंसी को वापस लो। और जहाँ पे बहुत बड़ी मीटिंग होती है 28 जुलाई को पहली बात तो फिल्म रिलीज होने वाली है। उसके बाद अनुपम खेर का ये लुक देखिए, अनुपम खेर भी बहुत इंपॉर्टेंट लुक प्ले कर रहे हैं। यहाँ पे भ्रष्टाचार साफ है, मतलब I think कोई संगठना है जो बहुत ही ज़्यादा अगेंस्ट थी उसके ऊपर, उनकी उनमें काम करती थी Indu Sarkar, ऐसा कुछ है। और ये आप देख सकते हैं संजय गांधी टेंशन में आ रही कि आखिर ये क्या हो रहा है। और इसमें एक चीज़ आपको बहुत सही लगेगी, आपको एक सीन दिखाता हूँ, विटनेस ए ब्लैक चैप्टर, जहाँ पर आपको संजय गांधी भी नजर आएंगे और आपको नजर आएंगी एक, माफ़ कर दीजिए वो सीन शायद नहीं, हाँ ये सीन है I think, ये तो संजय गांधी का एक सीन इस ट्रेलर में जो मुझे ऐसा लगा वो बहुत सही है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। सीन कहीं ना कहीं होगा, वो सीन के बगैर मुझे एक्सप्लेन करने में तकलीफ़ होगी, यानी कि मुझको समझ भी नहीं आएगा कि मैं आपको बताऊँ तो क्या बताऊँ। वेट करिए, वो सीन मैं देखता हूँ आराम से, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, क्योंकि संजय गांधी का सीन है और संजय गांधी उस सीन में अपनी माता इंदिरा गांधी के साथ नजर आते हैं। तो वो सीन मुझे बहुत ही स्ट्रॉन्ग लगा है अभी तक का। माफ़ कीजिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। I think ये संजय गांधी, कोई ना कोई मीटिंग के दौरान का सीन है, थोड़ा सा वक्त लग रहा है अलग ढूंढने को मुझे भी। हाँ, ये सीन मिस कर दिया था, माफ़ कर दीजिए, थोड़ा सा डिले हो गया। ये सीन में आप देख सकते हैं इंदिरा गांधी भी दिख रही है, संजय गांधी भी दिख रहे हैं, और ये बहुत ही कंट्रोवर्शियल इशू है, सच बता दूँ आपको तो बहुत कंट्रोवर्शियल इशू है। अब देखने वाली बात है कि किस तरह से मेकर्स जो Madhur Bhandarkar दर्शाना चाहते हैं, because इस पर तो सवाल उठेंगे, बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी भी होगी। I hope ये फिल्म की तरह ही ले लिया जाए। तो ये देख सकते हैं आप, इंदिरा गांधी के भी कैरेक्टर प्ले किया गया है इस फिल्म में, तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रोल है। अब आपको सीधा लास्ट में लिए चलता हूँ। लास्ट में Indu Sarkar, ये पुलिस वाले के पास, पुलिस वाला बहुत अच्छा डायलॉग बोलते हैं ये, और इनके अगेंस्ट में जो डायलॉग बोलती है वो Indu Sarkar बहुत ही बेस्ट बोलती है। ये पुलिस वाला बोलता है इन्हें, तुम और तुम्हारे संगठन के सभी लोग जिंदगी भर जेल में सड़ते और घिसटते रहोगे। अब इस पे लड़की बोलती है, यानी कि Indu Sarkar बोलती है, और तुम लोग जिंदगी भर और तुम लोग जिंदगी भर माँ और बेटी की गुलामी करते रहोगे। ये आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बोलती है। और इसमें ना मैं देखा हूँ Indu Sarkar पुलिस ऑफिसर को बोलती है, थोड़ा अटकती है बोलने में। तो ये एक सीन, उनका एक कैरेक्टर एक अलग है जो उनकी पहचान है। और मैं आपको दावे से कहता हूँ ये फिल्म चलेगी, और इस फिल्म को वुमेन सेंट्रिक फिल्म समझ के चलिए आप, क्योंकि मेन सेंट्रल कैरेक्टर Indu Sarkar यानी वुमेन का ही है। तो बहुत अच्छा ये ट्रेलर है। ट्रेलर के रिव्यू के हिसाब से मैं आपको यही बोलूँगा कि इसे इस तरह की कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट को लेके पिक्चर बनाना और ट्रेलर रिलीज़ करना हिम्मत की बात है। और I think इसे 5 में से 4 स्टार फिलहाल दूंगा मैं, क्योंकि मुझे बहुत सही लगा। आपको कैसा लगा ट्रेलर आप ज़रूर बताइए। अगर आपने ट्रेलर नहीं देखा तो मैं उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल देता हूँ, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। इसी तरह की वीडियोस आगे भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरी वेबसाइट bollywoodcrazies.com पर भी जाना ना भूलें। चलिए, आपको कैसा ट्रेलर लगा आप ज़रूर बताइए। चलिए फिलहाल के लिए बाय बाय।